हे गाईज सेफ शॉप के बहुत बड़े लीडर इवल इंडिया के फाउंडर आखिर सेफ शॉप में रिटर्ण नहीं आए क्योंकि वो आ रहे थे तो उनको लिया नहीं गया तो आखिर वो है कहां और दोस्तों Safe Shop में एक बहुत बढ़ी खुसकबरी है कि भाई बहुत सारे लीडर्स वापस आ चुके हैं जिनके लाखों में टीन थी दोस्तों आज हम लोग इस वीडियो के अंदर बात करेंगे कि आखिर हर्स बिल्ला और दिपक बिल्ला सर गए कहां क्योंकि Safe Shop में वो आ रहे थे लेकिन उनको Safe Shop के जो Directors हैं उन्होंने Accept नहीं किया वो Safe Shop के अंदर उन्हें इंट्री नहीं दिये लेकिन कुछ लीडर ऐसे हैं जिनके लाखों में टीम है भाई मैं अगर उन लोगों की मैं बात करूं तो वो लोग ऐसा अपना Speech दे रहे हैं जिसे आप सुनेंगे न तो आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे कि भाई उन लोगों को एसास हो गया कि हम लोगों ने गलत डिसीजन ले लिया है फिर वो लोग Safe Shop में रिटन आये डिरेक्टर से मिले संजे गुपता सर से मिले सुनेलमान सर से मिले उसके बाद वो लोग डिसकस कियें कि भाई आगे करना क्या है तो दोस्तो आज मैं वही च चैनल में नहीं है तो चैनल को सबस्क्राइब करिए और बेल आइकन को भी जबूर दबाए दोस्तों हमारा इस्टाक्राम एड़ेस है वाननसरी 43 आप उसे जाए उसे फॉलो करें तो चलिए सुरू करते हैं कि सेपशोप के ही कुछ लीडर्स थें जो कि सेपशोप कंपणी को छोड़ चुके थें और वह अपना कंपणी स्टार्ट कर चुके थे उसमें एक दो ऐसे लोग हैं जिनका कंपणी रन कर गया और बहुत ही बढ़ियां तरीके से चल रही हैं बहुत सारा पैसा कमा रही है और उनके जो directors हैं, वो safe shop से ही निकल के, कहीं न कहीं वो गएं, और दूसरी company start कियें, और वो directors बढ़ियां तरीके से पैसा कमा रहा है, तो उन में से कुछ लिटर ऐसे हैं, जिनका mind में ये चल रहा था कि भाई, वो निकल गया, वो निकल गया, ऐसे हो गया, ये छोड़ रहा ह तो थोड़ा सा लोग उसमें confused हो गएं, कि लोग छोड़ रहे हैं, यार अगर मैं भी छोड़ दूँगा, दूसरी company में start करूँगा, तो मैं भी कमाने लगँगा, तो इस तरीके से हर्स बिल्ला, दिपक बिल्ला सर जो थें, उन लोगों को थोड़ा सा खटपट लगने फिर ये लोग मीटिंग करने लगें अंदर-अंदर, जब मीटिंग में बात चलने लगी, तो यहाँ पे सपने बहुत बढ़ियां-बढ़ियां दिखाया गया, बहुत बढ़े-बढ़े सपने दिखाये गएं, और बहुत सारे ऐसे लोग हैं, जिनके अंदर इतना जावा excitement आ गया, इतना जावा excitement आ गया, यह मैं नहीं कह रहा हूँ, आप Facebook खोले और उसके अंदर लाइप वीडियो आप देखिये, उसमें आप लोग देखियेगा कि यह लोग इतने excited हैं, इतने excited हैं जैसे कि यह लोग करोरपती बन गये हैं एक मेने के अंदर, तो इतना जावा excitement लेकिन जब कहा गया, इवोल्म इंडिया के founder द्वारा, याने कि हर्स बिल्ला और दिपक बिल्ला द्वारा कहा गया, कि भाई registration स्टार्ट करो, और एक ड़र मेना के अंदर सारे products आ जाएंगी, यह हो जाएगा, ऐसा हो जाएगा, वैसा हो जाएगा, यह मतलब यह लोग का अपना जो planning था, लेकिन बहुत सारे लोग क्या करने लगे, planning करने लगे, और सभी कोई अपना registration कराने लगे, क्योंकि यहाँ पे कोई Venus चला गिया था, कोई Triple Diamond चला गिया था, कोई Double Diamond चला गिया थे, इन लोगों के पास लाखों का team था, तो यह लोग अपने team को लेके चले तो जब वहाँ पे registration होने लगा, होने लगा, लेकिन इन लोगों का कहना था, कि भाई हम लोगों को देड़ महिना से सिर्फ गोल गोल घुमाया जा रहा था, यह होगा, ऐसा होगा, वैसा होगा, लेकिन एच्वली में company start हो नहीं पा रहा था, तो फिर क्या हुआ ना, देड सारे लोग ऐसे होते हैं, network marketing के अंदर, कि वो लोन में गाड़ी लेते हैं, और बहुत सारे लोग लोन में घर लेते हैं, तो उन लोगों का pressure यह था, कि लोन भाई कहां से चुका है, क्योंकि यह तो company start हो नहीं रही है, यहां से तो income आने वाला है नहीं, और safe shop से तो हम लोग से मिले, यानि कि Sanjay Gupta सर है, सुनीन मान सर है, यह बड़े-बड़े leaders जो है, इन से यह लोग discuss करने लगे, तो इन लोगों को यह समझ में आया है, कि really में हम लोग कुछ गलत कर चुके हैं, फिर यह लोग क्या किये, धिरे-धिरे-धिरे-धिरे यह लोग वापस आ चुके हैं सीप-चुप के अंदर, और इन लोगों को पर्मामेंटली यह समझ में आ गिया है, कि हम लोग वहाँ पे जाके गलती किये, तो मैं आपको एक-एक करके फोटो और नाम के साथ, मैं आपको स्लाइड में दिखाऊंगा, तो आप हमारी इस वीडियो में दिल थाम के बने रहि तो चलिए हम लोग इस स्लाइड को देखते हैं, सबसे पहला स्लाइड हम लोग देखते हैं, यह प्रदीप मिस्रा जी और यह वीनस लीडर है, अगर मैं इनकी बात करूँ, तो इनका बहुत बड़ा टीम है, और सोचके देखिए, ऐसे ऐसे लीडर का माइंड जो है, भटक चुका था, और यह लोग गलट डिसिजन ले चुके थे, और जब यह लोगों को पता चला कि भाई, कि यह गलत है, ऐसा ऐसा इन लोगों को गुमरा किया गया है, तो इन लोगों को समझ में आया, और यह लोग गलट डिसिजन लिये थे, और यह बहुत ही सोचने के बाद फ सोच के देखे ये इनके साथ भी विश्वास गात हुआ कि भाई इनको बोला गया कि ऐसा हो जाएगा ये हो जाएगा याने कि बड़ा बड़ा सपना दिखाया गया और इनको वहां पर बुलाया गया लेकिन इनको समझ में आ गया और आज ये सेप शॉप के अंदर रिटन और ये आज वापसी कर चुके हैं शेप शॉप के अंदर तो बड़े बड़े लीडर्स का भी माइंड घसकता है कहीं नहीं तो इसलिए आप लोगों को अपने माइंड को घसकाना नहीं है जहां पर है वहीं पर रखना है और बढ़िया तरीके से काम करना है अब हम लोग न अगिरत सिंग जी और अगर मैं इनकी बात करो तो ये डाइमंड है और इनका माइंड भी भटक चुका था सोचके देखें दस हजार का टीम और इनका माइंड बटक गया तो सोचके देखें कि आज क्या-क्या हो रहा है मार्किट के अंदर तो ये भी सेप शॉप के अंदर वापसी कर चुके हैं और इनका कहना है कि बहुत ही सांदार तरीके से ये वर्क करेंगे शेप शॉप के अंदर तो हम लोग देखते हैं नेक्स स्लाइड और ये हैं पंकच राज प्रेमी और पंकच राज प्रेमी जी डबल डाइमेंड है याने कि 20-30,000 का इनका टीम है और ये नीचे वालों का भी माइंड बटकेगा तो ये भी डबल डाइमेंड है और ये भी आज रीटन आ चुके हैं अब हम लोग देखते हैं ये हैं शोहन कुमार सिंग और डबल डाइमेंड है ये और ये भी बटक चुके थे ये भी दूसरे जगा पर जा चुके थे याने कि इबॉलम इंडिया जो कमपनी बनने वाली थी, वहां पर ये लोग जा चुके थे और ये लोग भी वापसी हो चुके है, वापस आ चुके हैं, और ये भी बढ़ी तरीके से काम कर रहे हैं, फिर हम लोग देखते हैं, ये हैं अमरनाथ बार्गो जी और यह double diamond है, करीब 20-30,000 का team है, और यह भी भटक चुके थे, कहीं न कहीं जा चुके थे, और यह भी आज वापसी कर चुके है, और सेपशप में बहुत ही सिद्दत से यह काम कर रहा है, अब हम लग चलते हैं, next slide पे, यह है अजीत कुमार खामोस जी, और बहुत ही खामोसी के सा यह चले गया थे, वाल इंडिया में, और बहुत ही सोर के साथ, यह सीफशप के अंदर आ चुके है, लाइब वीडियो में बताएं कि मेरे साथ ऐसा ऐसा हुआ, और यह भी आज रिटर्न आ चुके हैं, वापसी कर चुके है, और यह भी बहुत ही सिद्दत तरीके से, काम कर सेब्शप के अंदर तो भाई मैं आप लोगों को क्लियर रहे कर दूँकि आप लोगों को यह लगतका होगा कि में वीडियो क्यों नहीं दिखा रहा हूं लाइब तु वीडियो मैं इसली नहीं दिखा रहा हो क्या कोपिराइवट का फंडबा रे इसलिए अगर आप लोग चाहते हैं कि इन लोगों को लाइब वीडियो देखें तो मैं आप लोगों को लिंक दे दूँगा कोई भी वीडियो को उठाके मैं उसका लिंक दे सकता हूं आप उस लिंक से जाके इन लोगों का लाइब वीडियो आप देख सकते हैं जो कि ये लो खुद से कहें कि इन लोग के साथ क्या क्या हुआ था तो अब हम लोग चलते हैं नेक्स स्लाइड पर और नेक्स स्लाइड बहुत ही सांदार टोपिक है अगर मैं बात करूं तो इवोल्ब इंडिया E-I-B-O-L-B-E-I-N-D-I-A E-I-B-O-L-B-E-I-A लोगों के अंदर प्रेशर आने लगा लाखो लोगों का तो फिर यह लोग क्या किये कि सेप्शोप के जो डैरेक्टर्स हैं रजतवरमाशर उनके पास गये हैं फिर बात उतकरने का कोसिस किये लेकिन बात नहीं हो पाया यानि कि कहने का मतलब यह है कि सेप्शोप के जो डैर रूट प्योर में और इनके साथ भी कुछ-कुछ लिडर्स हैं जिने मैं जानता हूँ अमित मिस्रा सर हैं मैं आप लोगों को एक फोटो भी दिखा देना चाहता हूँ जिससे आप लोगों को क्लियर हो जाएगा कि यह लोग फाइनली अभी रूट प्योर के अंदर काम कर रह हैं और इनका ज्यादा था टीम टूट चुका है और यह लोग पता नहीं किनके के साथ गये हैं कुछ लोग तो गये ही होंगे इनके साथ जिसमें मैं जानता हूँ कि अमित मिस्रा सर यहां पर देखिए रूट प्योर लिखा हूँ है ग्रेंड वेलकम और यहां पर कि बहुत सारे लोग यह तो वीडियो बनाये कि यह लीडर चला गया वो चला गया लेकिन बहुत सारे ऐसे यूटूबर्स हैं जो यह चीज नहीं क्लियर किये कि भाई बहुत सारे लोग यहां पर रिटर्ण आ चुके हैं याने कि जो गलती करता है और गलती का सबक कितना ब और बेल आइकन को भी जरूर दबाएं दोस्तों हमारा इंस्टाग्राम एडिया है सेवाननसरी43 आप उसे जाएं उसे फोलो करें और दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि आपके टोपिक में वीडियो बने तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें मुझे लगेगा कि बढ़न गल्चार में लिए बड़ने टार उसे प्योड़ा करें मुझे हैं कि आपके लगेगा को बढ़ने दो चर्वी जानका के कि आपके और बाद।